है गाइज आज हम जानेंगे कि एक्सल में हम कई तरह से प्लस कर सकते हैं प्लस इट मेंस कि हम सम कर सकते हैं गाइज इसमें आपको तीन से चार तरीके बताऊंगा जिससे कि हम एक्सल में प्लस करने का सौट तरीका सर्च कर सकते हैं जैसे कि पहला तरीका है इसको इसकल टू लगाएंगे और यहां पर हम 66 और फिर प्लस का साइन लगाएंगे फिर यहां पर 78 मेंशन कर देते हैं फिर एंटर कर देते हैं तो यह तरीका है कि हम इसकल टू साइन लगाके आप फर्स नमर देंगे फिर प्लस का साइन लगाके फिर सेकेंड नमर देंगे देन एंटर कर दे तो इस तरीके से भी plus हो जाएगा सेकंड तरीका यह है गाइस कि लिए सबसे पहले जैसे कि यह आपका quantity दे गई है जैसे कि आप छेक कर सकते हैं सभी में quantity दे गई है और इस सभी quantity को मैं एक ही click में plus करना जाता हूँ तो इसके लिए guys सबसे पहले हमें क्या करना है alt के साथ is equal to assign लगाना है और enter कर देना है alt के साथ is equal to assign लगाना है enter कर देना है enter करते ही जितने भी quantity के stock थे वो सभी plus हो चुके हैं guys आप देख सकते हैं और third तरीका क्या है third तरीका के लिए guys हम यहापे formula यूज़ करना होगा is equal to assign लगाना होगा यहापे type करना होगा sum sum then bracket open करना है और यहापे आपको सभी को select कर लेना है select करके bracket close करना है और देन enter कर दिना है यह आपका third तरीका हो गया guys plus करने का एक और तरीका है जैसे कि यह सभी quantity में मैं 50 सबको add करना चाहता हूँ सभी quantity में 50 add होना चाहिए तो इसको सबसे पहले हम copy कर लेंगे इसको 50 को हम सबसे पहले copy कर लेंगे Ctrl C से copy करने के बाद सभी quantity को select कर लेंगे select करने के बाद guys simple आपको यहापे paste का option आएगा tab बार में home tab में जाएंगे यहापे paste का option आएगा paste का option पर क्लिक करना है paste special पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखे एक add का option आएगा add पर क्लिक किजिएगा और देन ok कर दीजिएगा सभी जो quantity थे उसमें 50 जो है 50 नंबर वो add हो गया है यह आपका सभी जो आपके plus का sum का जो formula था मैंने बताया आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें subscribe करें thank you